अब हम डिस्कस करने लगे हैं इनके क्वेश्चंस। um, देखें क्वेश्चन क्या है। अब आपने इस क्वेश्चन में वैल्यू फाइंड आउट करनी है अननोन नंबर्स की, फाइंड द वैल्यूज़। अब वैल्यू फाइंड आउट करने का क्या तरीका है, जिस तरह मैंने आपको पिछले क्वेश्चंस में बताया हुआ है Maths A में जब बॉक्स की वैल्यू फाइंड आउट करते थे, आपको मैंने बताया था कि आपने जिस चीज़ की वैल्यू फाइंड आउट करनी होती है उसके साथ जितने नंबर्स लिखे होते हैं आपने उनको सेपरेट करना होता है, यानी दूसरी साइड पे आपने उनको शिफ्ट करना होता है, ठीक है। और उनको करने का क्या मेथड होता था कि अगर कोई चीज़ एक तरफ प्लस होती है तो दूसरी साइड पे जाके माइनस हो जाती है, लेकिन इन क्वेश्चंस में आपने बोथ साइडेड रिएक्शन करवाने हैं कि अगर कोई चीज़ एक तरफ प्लस हो रही है आपने दोनों तरफ माइनस करवानी है, और अगर एक तरफ माइनस हो रही है तो दोनों तरफ आप प्लस करवाएंगे, ठीक है। यहाँ पे देखें अब आपके पास क्वेश्चन है five plus P is equal to eleven. आपने पी की वैल्यू फाइंड करनी है, पी के साथ एक्स्ट्रा नंबर क्या लिखा हुआ है फाइव, और फाइव क्या हो रहा है यहाँ पे प्लस हो रहा है। आपने, आपको कैसे पता चला? आपने फाइव और पी के सेंटर में नहीं देखना कौन सा साइन है, आपने फाइव का खुद का साइन देखना है वो कौन सा है। फाइव के शुरू में देखिए कौन सा साइन है, कोई साइन नहीं है, it's mean इसका खुद का साइन प्लस है, ठीक है। तो फाइव यहाँ पे क्या हो रहा है प्लस हो रहा है, आप इसको दोनों साइड पे माइनस करवा दोगे ख़त्म करने के लिए। तो मैंने क्या लिखा subtract five from both side, तो five plus P as it is आ गया, माइनस फाइव इधर भी करवा दिया और दूसरी तरफ भी करवा दिया। एक साइड से क्या होगा फाइव कैंसिल आउट हो गया, तो बाकी इधर क्या बच गया पी बचेगा, is equal to as it is आ गया। इलेवन में से फाइव माइनस करेंगे तो आपके पास क्या आएगा सिक्स आएगा, ठीक है। अब आपके पास नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन में आप लोगों ने सेम इसी तरह ही है, डेसिमल वाला क्वेश्चन है। Zero point four M is equal to zero point eight. आपने क्वेश्चन को फर्स्ट ऑफ ऑल रीराइट किया, रीराइट करने के बाद वही आपने एम की वैल्यू फाइंड आउट करनी है। एम की वैल्यू फाइंड आउट करने के लिए आपने उसके सात नंबर देखे, जीरो पॉइंट फोर क्या हो रहा है मल्टीप्लाई हो रहा है, तो आपने इसको ख़त्म करना है, आपने इसको दोनों साइड पे डिवाइड करवाना है, सिर्फ एक साइड पे नहीं करवाएंगे। मैंने क्या किया divide with zero point four on both side, मैंने इस साइड पे भी डिवाइड करवा दिया, zero point four M as it is आया और डिवाइड भी करवा दिया जीरो पॉइंट फोर से, और दूसरी साइड पे जीरो पॉइंट एट आ गया और जीरो पॉइंट एट को भी हमने डिवाइड करवा दिया जीरो पॉइंट फोर के साथ, ठीक है। बोथ साइड मैंने डिवाइड करवा दिया। अब देखें इस साइड से आपका zero point four zero point four से कैंसिल आउट हो गया, बाकी आपके पास क्या बचेगा m is equal to zero point eight divided by zero point four as it is रहा। अब आपने क्या करना है, अब आपने पॉइंट खत्म करने हैं इनके डेसिमल्स। मैंने क्या किया m is equal to as it is आ गया। अब यहाँ से जीरो पॉइंट एट, एट का जब पॉइंट खत्म होगा तो उसकी जो वैल्यू आएगी वो नीचे न्यूमरेटर में आएगी, सॉरी डिनोमिनेटर में आएगी, और डिनोमिनेटर का जब पॉइंट खत्म होगा तो उसकी वैल्यूज जो है वो न्यूमरेटर में यानी ऊपर जाती हैं। अब आपने एट का पॉइंट खत्म किया तो एट के बाद एक वैल्यू है तो एक जीरो आएगा, पॉइंट खत्म करने तो आपको आते होंगे, तो आपने एट का पॉइंट खत्म करके नीचे टेन जो है वो नीचे वाली साइड पे चला गया, और नीचे से फोर का जब आपने पॉइंट खत्म किया, जीरो पॉइंट फोर का जब आप पॉइंट खत्म करेंगे तो उसका जो टेन है वो ऊपर न्यूमरेटर में चला जाएगा, ठीक है। अब टेन टेन से कैंसिल आउट हो गया, आपके पास क्या बचा एट डिवाइडेड बाय फोर। अब आपने क्या करना है, एट डिवाइडेड बाय फोर है, आपने इन दोनों की कटिंग की, फोर और एट दोनों फोर के टेबल पे कटिंग हो रहे हैं, जब आप इनकी कटिंग करेंगे तो आपके पास एम की वैल्यू क्या आ गई टू।